हेलो एब्रीवन आपका एक वर फिर से वैलकम करते हैं आज के हमारे इस नए वीडियो पे तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ आधित बिला सन लाइफ इंफ्रास्ट्रक्ट्टर डायट फंड गुरूत के बारे में इसमें मैं आपसे डिस साइपी अमॉंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है साती साथ मैं आपसे डिसकस करूंगा इसके अंदर कौन कौन साइज टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस मुच्छल फंड के अंदर कुछ पाईसा जमा किये होते तो पिछले एक साल तीन साल पांस साल के अंदर आपको क्या रिटन देखने को मिलता और लास्टर मैं आपसे डिसकस करूंगा कि क्या हमें आदित विल्ला सनलाइफ इंफरास्ट्रक्चर डायट फंड ग्रोथ के अंदर इंबेश्मेंट करना चाहिए या आप इसमें नहीं करना चाहिए अगर आप इसमें इंब इसने जो पिछले एक साल में रिटन दिया वो 45.12% का रिटन है तीन साल के अपर बात करें तो तीन साल में 26% का रिटन है पांस साल के अपर बात करते हैं तो पांस साल में 29.63% का रिटन है और अगर एन्वल रिटन की बात करें तो एन्वल रिटन है 17.48% का ध्यान देंगे अभी जो भी रिटन मैंने आपके साथ यहां पर डिसकस किया यह इनका वन टाइम यानि की लंसम का रिटन है अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको यह रिटन देखने को मिलता अगर आप SIP के थूरू इन्वेस्मेंट करेंगे तो रिटन आपको कुछ और मिल सकता है क्या मिल सकता है यह चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिसकस करूँगा नेवी के उपर बात करते हैं तो आज के डिटन में इसका एक नेवी का प्राइस है 108 रुप्या 52 पैसा रेटिंग के बात करें तो यह वन इस्टार रेटिंग मुच्वल फंड है इसमें आप मिनिममम SIP अमांट 100 पै लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है 1252 करोर का अब बात करते हैं कि अगर आप इस मुच्वल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते हैं तो फिर आपको क्या रेटन देखने को मिलता इससे पहले अगर आपने अभी तक आप स्टॉक पे अपना एकाउंट आपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना डिमेट एकाउंट का रेफ्रारिंग दिया है अगर आप मेरे रेफ्रारिंग से जॉइन करते हैं तो फिर आपको एकाउंट आपनिंग या फिर एकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा अगर आप इस मुच्वल फंट के अंदर पांच यह रप्या परमन जमा करते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साथ हजार आपको मिलता उननतर हजार तीन सो पच्छतर रुपिया यानि एक साल में S.I.P. के थुरू आपको पंदरा परसेंट का रिटन देखने को मिलता तीन साल की बात करें तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाक अस्ती अजार आपको मिलता तीन लाक साथ सो बाउन रुपिया यानि कि तीन साल में SIP के थुरू आपको साथ सट परसेंट का रिटन देखने को मिलता अगर आप बात करें कि इस mutual fund के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपय का लंब सम करते तो फिर एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख 45,120 रुपया होता तीन साल में आपका एक लाख रुपया 2,38 रुपया होता और पांस साल में आपका एक लाख रुप्या तीन लाख श्यासाथ हजार उन्चालिस रुप्या होता होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है अगर हम इसमें टॉप 10 और उसके सेक्टर वाज डिसकस करें तो पहला नाम आता है प्रोजेक्ट्स लिमिटेड कंस्ट्रक्शन अल्ट्राटेक्स सिमेंट लिमिटेड कंस्ट्रक्शन टीगा इंडस्ट्रियल लिमिटेड मेटल और माइनिंग एज़ी इंफ्रा इंजिनिरिंग लिमिटेड कंस्ट्रक्शन अलुआलिया कंट्रेक्ट्स इंडिया प्रित्र में है अगर इसकी होल्डिंग इनलाइसिस की बात करें तो एक्विटी पे है 97.7 और क्यास पे है 2.3 परसेंट इसकी एक्विटी सेक्टर एक लोकेशन के अगर बात करें तो कंस्ट्रक्शन पे है 27.5, कैपिटल गूड्स पे 20.8, एनर्जी 14.9, मेटल एन माइनिंग 9.5, सर्विस 9.1, कम्यूकेशन 7, फैनेंसियल 6.5 और आदर्स पे 4.7 परसेंट यानि कि अगर आप आधित विल्ला सन लाइफ इंफ्रास्ट्रेक्टर फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्टिब्यूट होकर के लगेगा इनकी एडवांस रेसियो के अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेसियो 29.68 और पीवी रेसियो 4.10 अगर आप इस मुच्वल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमूम लंसम आपको 1000 रुप्या करना होगा और अ सबसे पहले बात करते हैं आदित विल्ला सन लाइफ इंफ्रास्ट्रक्चर फंड का फंड रिटन जो कि एक साल में 45.1 तीन साल में 26 पांस साल में 29.6 और एन्वल है 17.5 का वहीं पर इस कटेगरी का जो अबरेज रिटन हो था यानिकि एक्योटिस अलेक्टरिकल कटेगरी का मुच्वल फंड का एक साल का 55.13, 3 साल में 29, 5 साल में 29.6 तो यहां से देखेंगि यह मुच्वल फंड एक साल में अपना केटेगरी अबरेज से कम रिटन दे रहा है और पास साल में अपना category average के बराबर return है तो यहां से एक चीज अगर देखेंगे तो आज के rate में 2024 में किसी भी परकार का mutual fund काफी डाउन चर रहा है और पहले जो था mutual fund 2022-2023 में काफी है रिटन दिया था इसलिए इनका category average return जो है आपको ज्यादा देखने को मिलेगा लेकिन बात कर आज की rate के market के हैसाब से अगर एक साल का return 45.1 तीन साल का 26 पांस साल का 29.6 है और annual जो है 17.5 है तो यह काफी अच्छा रिटन है हालाकि इसमें holding की capacity है वो थोड़ा ज्यादा होगा यानि कि अगर आप लंसम करते हैं तो लंसम में आपको अगर 7 साल तक आप अपने पैसे को hold क करते हैं लंसम में तो आपको एक काफी अच्छा return मिल जाएगा और अगर आप साइपी करते हैं अगर आप 11 साल तक इसको hold करेंगे तो फिर एक आपको काफी अच्छा return मिल जाएगा तो अगर आप इसके अंदर investment करते हैं तो target आपको यह लेकर करके चलना है अब हम लोग ब परसेंट का exit load देना होगा और system duty की बात करें तो system duty है 0.005% tax implication की बात करते हैं अगर आप invest की आवा पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका return होगा उस पे आपको 20% का tax payment करना पड़ेगा अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालता है एक साल में एक लाग पचीज जयर का return बनता है तो फिर आपको साड़े 12% का tax payment करना होगा यानि कि short term capital gain पे आपको 20% tax देना है और long term capital gain पे आपको साड़े 12% का tax payment करना है इनकी fund house and investment objects की बात करते हैं तो आदित विल्ला सनलाइफ मुच्वल फंड टोटल असिस्ट में इंडिया पे नम 537 करोड का आदित विल्ला सनलाइफ इंफ्रास्ट्रक्चर डायट ग्रोथ ये एक equity मुच्वल फंड है जो कि launch किया गया आदित विल्ला सनलाइफ मुच्वल फंड की तरफ से महेश पतिल बिनित मालो अभी इस फंड का current fund manager है इस फंड का currently assistant management है 3,60,537 करोड का और latest ने भी एक सोर प्यका सेट किया गया है और minimum lump sum 1000 प्यका सेट किया गया है अगर आप invest के आवा पैसा 30 दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसंट का exit लोड देना होगा और इसकी fund benchmark के अगर बात करेत इसका fund benchmark के nifty infrastructure total return index तो आज इस विडियो के अंदर मैंने आपके सा किया आदित विला सनलाइप infrastructure fund के बारे में फिर मिलते हैं हम दोग नेस्ट को इस तरीके का विडियो की अच्छी जानकारी को ले करके